आज के इस वीडियो में मैं आपको बता हूँगा कि किस तरह से आप अपने किसी भी Android फोन को Android Nougat 7.11 में अपड़ेट कर सकते हैं हाँ जी फ्रेंट्स वैसे तो आपने देखा हुगा कि अगर ऑफिशियल अपड़ेट नहीं आता है हमारे फोन का तो हम क्या करते हैं कि अनोफिशियल तरीके से CWRP रिकबरी की मदद से हम किसी भी अनोफिशियल फिरिम्वेर को अपने फोन में फ्लेश कराके अपने Android वर्ज हैं तब ही आप अपने फोन को TWRP रिकबरी की मदद से अपग्रेट करें अधर्वाइस आप ऐसा बिल्कुल भी ना करें फिलहाल मैं आज आपको एक ऐसे अप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ जिसको इंस्टॉल करने के बाद जब आप उसको यूज करेंगे तो आ हम अपने फोन को किस तरह से Android 7.11 में अपग्रेट कर सकते हैं तो चलिए चलते हैं सबसे पहले अपने प्ले स्टॉर पे और वहां जाके इस अप्लीकेशन को हम इंस्टॉल कर लेते हैं तो प्ले स्टॉर पे आने के बाद यहां पे सर्च कर लेते हैं Noget UI आप देख सकते है आप फस्ट नंबर पे Noget UI का अप्लीकेशन आ चुका है यहां से इसको अब इंस्टॉल कर लेते हैं फिलाल आप देख सकते हैं मेरा यह पहले से इंस्टॉल है तो आप इसको यहां से इंस्टॉल कर लीजे और मैं यहां से अब इसको ओपन कर लेता हूँ तो आप यहां पर स्टॉल करके अपनी अप्लीकेशन को हम एक्टिवेट कर लेते हैं तो इसको लेफ्ट साइड से हम स्लाइड करेंगे तो आप देख सकते हैं यहां पर बिल्कुल नॉगट की तरह यहां पर इसके सारे ऑप्शन आ रहे हैं सारे अप्लीकेशन हमें यहां बिल्कुल ही नॉगट की तरह शो कर रहा है इसी तरह से हम स्टेटस वार को नीचे करते हैं तो आप देख सकते हैं इसका बिल्कुल ही अलग स्टेटस वार नजर आ रहा है जैसा कि फ्रेंड्स मेरा फोन यहां पर यह लॉलिपॉप है तो लेकिन फिल भी देखिए आप बिल् फोन इंफोर्मिशन में जाते हैं और यहां पर भी आप देख सकते हैं Android वर्जन में 7.11 दिखा रहा है तो यह बिल्कुल ही आप देख सकते हैं पूरी तरह से हमारा फोन अप्ग्रेड हो चुका है Android 7.11 में तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने फोन को नॉगट 7.11 में अ सो गास आज के वीडियों बस इतना ही था अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेर जरू करें और नई वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं यह बिलकुल ही फिरी है तो चलिए अब मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक यू